हेलो फ्रेयम्स, विल्कम टावर एटिप चैनल, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रियल में नेर जो 20A जो हाली लंच हो है, इसका अन्बक्सिंग और रिफिक करेंगे, क्या आपको ये स्मार्फोन लेना चाहिए या नहीं, इसके फाइदे क्या है और इसके नुक्सान क्य सब कुछ बताएंगे, तो चलिए दोस्तों बिना देर करते हुए हम वीडियो के स्टार्ट कर लेते हैं, अन्बक्सिंग शुरू कर लेते हैं, आपसे एक छोटा सारी क्वेश्ट रहेगा, अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइक उन जरूर दबाएं, लेटेस्ट वीडियो सबसे पहरे दिखने के लिए, तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, रियल्मी नेज़ो 20A के उपर के बॉक्स की, यानि कि इसको बड़ बॉक्स लगा है, और बॉक्स में इसके बारे में काभी सारे चीज़ें किये हैं, रियल्मी नेज़ो 20A, उपर आपको स्नाप्रागन 665 और 5000 अमेज के बैटरी, 12 मेगाविक्सल का ट्रिपल केमरा इस सब आपको लिखना, लिखावान नजर आ जाएगा, और यहां पर 4G, 4G, 4G वेरेंट भी लिखावान नजर आता है, और नीचे के साइट में आपको यहां अर्मा ओडर किया है, और 4G भी 64 G वेरेंट है, वैसे आपने दिखावगा, प्राइस पे 11999 में, लेकिन मिला है 9400, 1999 में, बीग बिलेंडे सेल के दोरान, अगर आप प्रिपेड ओडर करते तो और भी 10% का एकिस्ट्राग डिसकाउन आपको मिल सकता था, लेकिन दोस्तों आपको इस एक पीन भी आपको नजरा जाएगा तो दोस्तों चलिए अब मैं दिखाया था हूँ इस एक पीन को यहां पे उसको खुल के देख सकते हैं अब आता हैं दोस्तों स्मार्टफोन के तरफ अब इससे निकाल के हम चेकर लेता है स्मार्टफोन का लूक आपको दिखा देते हैं तो दोस्तों अब इसको हम निकाल के दिखा देते हैं आपको और बक्स में आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है बस चार्जर आपको और केबूल मिल जाता है और कुछ भी आपको देखने को यहां पर नहीं मिलता है और चार यह जो सबसे अच्छा चीज मुझे लगता है इसका जो लूक है फॉंट लूक तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है लेकिन इसका जो रियर लूक है बैक लूक है जो काफी पसंद आता है यह प्रीम आपको डिजाइन देखने को मिल जाता है और फिंगर्पिंट सेंसर काफी ठीक टाक जगे में दिया गया है लेकिन दोस्तों जो वॉलियम बटन के नीचे जो पावर बटन पर जो दिया जाता है फिंगर्पिंट वो मुझे काफी ज़्यादा पसंद है और इजी भी होता है उसे यूज करने में और डाइमन कटिंग डिजाइन आपको दिखने को लेका साइड में जो काफी अच्छा और प्रीमियम आपको लुक देता है और फ्रॉंट का जो स्क्रीन है बस आपको सुपर आमल डिस्पोल तो नहीं मिलता है लेकिन काफी ठीक ठ चाहिए दोस्तों इस रेंज में आपको अच्छे-च्छे स्मार्पून और भी मिल जाता है इसमें तो इसमें इस ति तक में काम करता है काफी ठीक ठा काम करता है 4G RAM के साथ में लेकिन इस रेंज में आपको POCO का M2 भी मिल जाता है जो 6G RAM के साथ में आता है वो इससे काफी बहतर रहेगा आपके लिए तो चलिए दोस्तों और POCO के M2 में भी दोस्तों आपको 13 Mbps का मिलता है इसमें 12 Mbps का मिल रहा है तो आप यहां पर कैमरा इसका चेक कर लेते हैं और आपको सबस्पहल इसका शाटर डाउन करके दिखाए दाओ सभी स्मार्फोन में जिस तरह के आपको वहां पर डाटा और चीजी वहां पर रहते हैं वह आप यहां पर देख सकते हैं इसमें कुछ बदलाव नहीं हो है और अब आते हैं दोस्तों कैमेरे की तरफ हर स्मार्टफोन पर आपको कैमरा क्वालिटी सभी लोगों को अच्छा चाहिए तो होता है तो इसमें 12MP कैमरा है कुछ खराब नहीं है ठीक ठाक क्वालिटी है इसका फ्रॉंट कैमरा भी चेक कर लेते हैं लेकिन मैं आपको बताएं 10,000 में के प्राइस रेंज में आपको इंफिनिक्स का स्मार्टफोन मिल जाएगा जिसमें 48MP का कैमरा मिलता है इसका एक मॉडल और रेमर अन्बक्सिंग कर चुके है हमारी चैनल पर वीडियो नहीं दिखे हैं तो चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं स्मार्टफोन मिलता है ना के ज्यादा भेलफर मनी है